नमस्कार इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी वर्ण माला पर वर्ण माला वर्णों की माला वर्ण किशी भी वाशा की सबसे छोटी इकाई होती है और उशी के आधार पर ही किशी भी वाशा का व्याकर्ण निर्धारित किया जाता है अगर हम हिंदी व्याकर्ण की बात करें तो हिंदी व्याकर्ण में वर्णों की संख्या गलग-गलग मानी गई है जैसे हम देखें तो कहीं पर हमें 44 संख्या मिलेगी तो कहीं पर हमें 52 मिलेगी इस अंतर को समझने के लिए आपको इतना समझना है कि हिंदी में उचारन की पर हिंदी में वर्णों की संख्या 52 है अब जिसे लावा च्यार कि संयुत वेंजन जिसे हम इसके इंतरगत गिनते हैं उसके बाद में इसके अलवा अगर देखा जए तो ये होगे चमलिश 14 seiner 14 उसके बाद में दो धौनिया अयोग वाया है जिसे हम अनुस्वार और विशर कहते हैं और उसके बाद में दो धोनिया है जिसे हम दूइत वेंजन कहते हैं डे और ढये दो प्रकार्से लिखा जाता है इस प्रकार्से आप देखो गे तो हिंदी में वर्णों की शंख्या है वो उचायन के आधार पर चौमाली से और लेखन के आधार पर बावन है अब हम बात करेंगे कि वल्लों में भी दो भेद होते हैं कौन-कौन से एक होता है स्वर दूसरा होता है वेंजन स्वर का मतलब है कि वे धोनिया जो सोतंत्र रूप से बोली या लिखी ज होती है सवाने परिबाशा जैसा कि आप सबको पता होगा कि जिस धोनीके के स्वरों की शाहता की आऊशकता होती है तो से हम व्यंजन धोनिया कहते हैं तो हिंदी हिंदी में स्वरों की शंक्या 11 हमानी जाती है हिंदी में स्वरों की संक्या 11 है और 11 में भी इसके दो भेद किये गए हैं कौन-きます धीर्ग धोन्या और रीश्वधव्व्वद्व१ॉन schizophrenia जिनके उचारण में कंउम्क्राल के लिगता है और वेधोणिय争 जिनके चाल में थोड़ा ज्यदा समय लगता है उन्हें हम दीर्ग धोनिया कहते हैं रिश्व धोनियों में अ, ई, उ और री है उसके बाद में दीर्ग धोनियों में आ, ई, उ, ए, आ, ई, ओ, आ, उ ये सबी है वो दीर्ग धोनिया है उसके बाद में अगर देखा जाए तो सोरों के भी मुखे तह दो भेद किये जा सकते हैं एक होता है मूल स्वर और दूसरा होता है संधे स्वर मूल स्वर का मतलब जो मूल तह ही लिखे और बोले जाते हैं किशी अन्य धौनी की साहता से या फिर किशी अन्य धौनियों के मेलशे ये नहीं बनते हैं जेशे ए, ई, उ, और री संध्य धौनिय का मतलब, संध्य मतलब दो या दो से दो स्वरों के मेलशे एक अन्य स्वर का निर्मान होता है तो होता है संध्य धौनी शंदिय के भी दो बेद होते हैं एक होता है दीर्ग शोर दूसरा होता है सयुक्त सोर दीर्ग का मरलब जैसे समान सोर आपस में मिलकर एक नए सोर का निर्मान करते हैं जैसे ए और अ मिलकर आ का निर्मान करेंगे और ई और ई मिलकर ई बड़ी ए का उ और उ मिलकर बड़े उ का निर्मान करते हैं तो यहाँ पर आपने देखा यह है दिर्ग उसके बाद में शयुत यह समान स्वर न मिलकर बलकि अ समान स्वर मिलकर एक नए स्वर का निर्मान करते हैं जिसे ए, ए, ओ, ओ, ठीक है तो ए, और ए से ए बना, और ए से अई बना, और ओ से ओ बना और और ओ से ओ मुग नुसी के अधार पर चोड़ों का वर्गी करनवब कर सकते हैं। उसके बाद में कहीं किसी किसी जगे किया जीव्या की इस्तति के आधार पर शोरों का वर्गी करण जैसे कि कि आपने देखा होगा कि जब किसी भी आप किसी भी धोनी का उचार्ण करते हैं तो हमारी जीव प्रतेक धोनी के उचार्ण में एक जगर नहीं रहती है उसी के अधार पर हमने इसके तीन भेद कि यह हैं अग्र मध्य पस्ट जब किनी दोनियों के उचार्ण में हमारी जो जीब है वो आगे के इस तर पर आ जाती है मों के आगे आ जाती है तो उसे इस इस्तिति में हम उसे अग्रो धोनिया कहते हैं ई, ई, ए, आ, ई, और री उसके बाद में मद्य हमारे किशी भी दोनि के उचार्ण में जीव की इस्तरती मध्य भाग में होती है तो उसे हम मध्य धोनी कहते हैं जिसके अंतरगत हिंदी में धोनी आती है उसके बाद में तीसरा प्रकार है जिसे हम कहते हैं पश्ट धोनी मतलब किसी धोनी के उचार्ण में जीव की इस्तरती मुँ में अंतिम छोर पर होती है तो आ यह दोनिया है जिसे हम जीवा की इस्तती के आधार पर वर्गी करन करते हैं उसके बाद में आता है कि किसी भी दोनियों के उचायर में आपके मुह की इस्तती क्या होती है मुह के खुलने के आधार पर वो पूर्ण रूप से खुला हुआ है आधा कुला हुआ है किस परकार से खुला हुआ है इसकी आधार पर इस दोनियों का वर्गी करन किया गया है इन दोनियों के चार वेद किये गए हैं जिनमें संवरत धोनी अर्द शंवरत धोनी वीवरत धो यह आपको मैं इस परकार से पुछा जा सकता है कि फार कि परकार की उप्संन दे लिसे कौन शही तो आपको करना है सव्रत भोने सबस्ष मरत निन जिसे उस्षा कहा जाता है वीवरत जिसे निन स्वर कहा जाता है इस परकार से आप इन धोनियों का वर्गी करन कर सकते हैं तो मोटा मोटी तोर पर आपको जो प्रश्ण पुछे जा सकते हैं कि सोरों की शंख्या कितनी है ग्यारा है उसके बाद में सभी श्वर है वो घोष धोनी होती है सभी श्वर अल्प प्राण होते हैं घोष और अघोष अल्प प्राण और महाप्राण आपने इन धोनियों के नाम सुने होंगे तो घोष मतलब जिस दोनी के उचाण में गुंजन ज्यादा हो गर्जन ज्यादा होती है तो वह होती है घोष धोनिया अल्प प्राण जिसके उचाण में कम समय लगता हो कम वयू की आउशकता होती है वो कि याद करक्षकते हम इसके बार में हम बात करते हैं इसके बाद में हमारत करते हैं उसके अंतरगेद हमने इसमें रखा है सामने तया इसका हम जब वर्गी करन करते हैं तो यह पाते हैं कि यह सामने तया इसपर्ष दोनी अंतस्त उस्म सयोगत इसपर्ष दोनिया वे दोनिया जो किशी भी उचार्ण के समय किशी भी दोनी के उचार्ण के समय मुझ के किशी न किशी भाग को इसपर्ष करने के बाद में वो बाहर निकलती है तो इसपर्ष दोनिया है इसपर्ष में कैसे लेकर मैं तक मतलब केवरगपूरा चेवरगपूरा टेवरगपूरा तेवरगपूरा और परवरगपूरा इस प्रकार से 25 दोनिया है जो इसपर् में मुह में गर्मी की उस्म की इस्तती उत्वन हो तो शय शय सह उसके बाद में शयुक्त क्षट्रग्य और श्र यह चार धोनिया हैं उसके बाद में एक अन्य प्रकाफ से भी हम इसका वर्गी करना कर सकते हैं जैसे किसी ने किसी बाद को इस्पर्ष करने के बाद ही वे धोनिया बाहर निकलती है तो जैसे क ट और प यह सारे के सारे जो वेंजन हैं इसके इंतरकत हम 16 धोनियों को रखते हैं ठीक है तो यह कैकगuno झिक है ठेट हैं और यह मलब रत्यक वर्ग की प्रथम 16.गार्ष के इंतरकत आती है उसके बाद में इस पर शकरश संगर्शी धोनिया इस पर भी भी हो और घर्शन भी हो तो यह आती है चाय ज्य ज्य निवरग की प्राथम च्यार धोनिया उसके बाद में आती हैं शंगर्शी धोनिया को जिसमें इस पर नहीं हो लेकिन घर्शन ज्यदा हो शे शे सर और इसके उसके बाद में का और जफ कौंसे जिन दोनियों के नीचे नुखता लगा होता है जिसे हम फार्षी दोनिया भी कहते हैं कर उसके बाद में नाशी के धोनिया नासी की दोनिया प्रत्य वरग की अंतिम्स होता है वह नाशी दोनियोți क Moment कर दोनी नाक से निकलती है। उसके बाद में प्रकम्पित जीसे हम रा को रखते हैं उतक्षित जिसमें डेय और धय को रखते हैं ठीक है उसके बाद में देखते हैं घोस्धोनिया घोस और अघोस्ध। खोशतों के यहार वर इंदी में दो प्रकार की बने थे हैं एक गोस्ट looking दूसरा और गोस्ट दोनी घोश्ट जिसमें घर्जन ज्यदा हो और अगर जिसमें घर्जन कम हो गोश दोनियों के इंत्रगित प्रतेक मरग का तीसरा चोत्हा और 5 वरंड जेसे लिए ये चोता लो आता है इसके अलावा यह र है यह ढहर लव है यह जलाती है गह गोस्त दौनिया केलाती है उसके बाद में एगोस्त धौनिया पहला और दूसरा वरन शेयर स ये सभी है वह खोस्त धौनियों में सभी शवर गोस्त धौनियों के उंटर्गत आते हैं उसके प्रानतों के अधार पर हिंदी में दो परकार की दोनी होती है एक अलप प्राण धोनिया और दूसरी महाप्राण धोनिया अलप प्राण जिसमें कम समय लगता हो दूसरा महाप्राण जिसमें ज्यदा स्वाश कीचने की आव सकता होती है अल्प प्राण में प्रतेक वरग का पहला तीसरा और पांचवा वरण उसके बाद में यह लव उसके बाद में महाप्राण ध्वनियों के इंतरगत दूसरा और पूथा वरण जैसे के वरग में देखा जाएं तो यह एक तेन और पाच यह तो सबी हो जाएंगे अल्प प्राण ठीक है और यह हो जाएंगे महाप्राण त्यक है इस परकार से आप इसको कुर्ण समझ सकते हैं इसके अलावा शै शैस है यह सबी दोनिया है यह इस महा प्राण के इंतरगेर आती है उसके बाद में मुल तह जो वर्गी करन किया जाता है वो चांड स्थान के आधार पर वर्गी करन वेंजनों का या पूरी वर्ण माला का किया जा सकता है जैसे कि आप जब कभी भी किसी भी दोनी का उचान कर रहे हैं तो मुह के किस भाग से वो दोनी निकल रही है इसी के आधार पर हिंदी में यह जो वर्गी कंड किया जाता है यह उसी के आधार पर किया जाता है जैसे कंठे धोनिया जिसका भाग है वो क कंठ है कि इसका कौन सा बाग है कंठ है कंठे धोनिया जो कंठ शे निकलती है कंठे में कवरग पूरा है और विशर्ग यह सभी किसमें आते हैं कंठे में आते हैं उसके बाद में तालवे धोनिया तालवे मुह के पिछले हिसे का उपरी भाग जो होता है जिसे हम तालू कहते ह वहां से जो धौनी निकलती है उसे हम तालवे धौनिया कहते हैं इसके इंतर के तो चै वरग चै चै जै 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 अना उसके बाद में यह और शै ई और बड़ी यह सब ही किसमें आते हैं मुर्धन्य में ठीक है उसके बाद में हमारे जो जीब के अगले से का जो उपरी भाग है जिशे हम क्या कहते हैं मुर्धा कहते हैं मुर्धा से निकलने वाली धौनिया मुर्धन्य कहलाती है इसके इंतर करत टै वरग पूरा रह और शै आता है उसके बाद में ओश्ठे धौनिया मतलब जब आप किशी भी धौनी का उचान करते हैं तो समय हमारे होट आपस में मिल यसे कंट और तालू से उत्रें वाली धषोनिया कंट तालू बहुत तोभी धोनिया कहलाती है जिसमें दो है सवर आते हैं यह अहीं उसके बाद में कंट और और ऊ bisher निकलने वाली धौनिया कंठोस्ट यह चेंक हैं लूसके बाद में डंट और उस्ट से निकलने वाले धुनी दंट तुस्ट celebrities जिसके इंथरगत वे धुनई आती हैं और है को हम काकरले धुनी भी कहते हैं इस प्रकार से आप हिंदी की वरनवाला को आसानी से याद कर सकते हैं इसे ही आपको आसनी से पढ़ना है तन्यवाद